Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से जो डेटा कंट्रोल का ऑप्शन मिलता है उसको हम यूज कर सकते हैं Google Data Studio में, और क्या ये हमें ऑप्शंस प्रोवाइड करता है, क्या फीचर्स प्रोवाइड करता है और किस तरीके से हम इससे ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट ले सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास एक डेमो रिपोर्ट है जिसका मैंने नाम रख रखा है माई प्रैक्टिस रिपोर्ट, और बड़े सारे विजुअलाइजेशन के एलिमेंट्स को मैंने यहाँ पर यूज कर रखा है। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि यहाँ पर जो डेटा आ रही है वो कौन सी आ रही है। तो गाइज यहाँ पर मैं किसी भी एक एलिमेंट के ऊपर क्लिक करूंगा तो राइट साइड में आपको उससे रिलेटेड जो डायमेंशंस हैं और जो मैट्रिसेस है वो दिख जाएंगी। मैं वापस आता हूँ डेटा के ऊपर, तो आप देखोगे इस रिपोर्ट का जो ओवरऑल डेटा सोर्स है वो बेसिकली ऑल वेबसाइट डेटा आपको यहाँ दिख रहा है। तो आपको समझ में आ गया कि गूगल एनालिटिक्स इसका डेटा सोर्स है। अब ये भी हो सकता है कि ये जो हमारे पास एक आईडी है इसके ऊपर बहुत सारे गूगल एनालिटिक्स के अकाउंट का एक्सेस हो, या ये भी हो सकता है कि एक गूगल एनालिटिक्स के अकाउंट में अलग बहुत सारे व्यूज हमने क्रिएट कर रखे हों, तो उन व्यूज का जब हम कंपैरिजन करना चाहते हैं या अलग-अलग जो हमारे गूगल एनालिटिक्स के अकाउंट्स होते हैं उनका कंपैरिजन करना चाहते हैं, कैसा कंपैरिजन मान के चलते हैं कि मैं इसी रिपोर्ट को यूज करना चाहता हूं, यही हमारी रिपोर्ट है, यहाँ पर मुझे कुछ न्यू यूजर्स के बारे में पता चल रहा है, टोटल इवेंट्स के बारे में पता चल रहा है, सेशंस के बारे में पता चल रहा है, बाउंस रेट के बारे में पता चल रहा है, यहाँ कुछ यूजर के बिहेवियर से रिलेटेड यानी सीटीआर की बेसिकली एक इंफॉर्मेशन है। नीचे आते हैं तो डिवाइस कैटेगरी की इंफॉर्मेशन है और जेंडर इनसाइट्स हमें यहाँ पर मिलती है। तो ये एक हमारे पास एक रिपोर्ट है जिसके अंदर ये स्पेसिफिक डायमेंशंस के अराउंड हमें कुछ इंफॉर्मेशन मिल रही है। तो अब मैं चाहता हूं कि यहां पर जो डेटा यूज हो रही है, भाई कहीं ना कहीं से तो कोई ना कोई डेटा यूज हो रही है ना भाई, ये न्यू यूजर्स किसी ना किसी डेटा सोर्स से ही तो आए हैं, ये टोटल इवेंट्स किसी ना किसी डेटा सोर्स से ही तो आए हैं। तो मैं चाहता हूं कि ये रिपोर्ट एक डेटा सोर्स की बन जाए, डेटा सोर्स ए, या हम इसको ऐसे कह सकते हैं ये हमारे एक गूगल एनालिटिक्स की डेटा दिख जाए। सेम डायमेंशन सेम मैट्रिसेस को हम स्टडी करना चाहते हैं एक दूसरे एनालिटिक्स अकाउंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। बात समझ में आ रही है? मतलब हम कंपैरिजन करना चाह रहे हैं, हमारे पास दो वेबसाइट है, ऐसे समझने की कोशिश करते हैं और आसान लैंग्वेज में, हमारे पास दो वेबसाइट्स हैं, एक वेबसाइट है वेबसाइट ए और एक दूसरी वेबसाइट है वेबसाइट बी। वेबसाइट ए की भी रिपोर्ट मैं कुछ ऐसा ही चाहता हूं और वेबसाइट बी की भी रिपोर्ट मुझ-, मुझे ऐसे ही चाहिए, और दोनों को साइड बाय साइड में रख के कुछ कंपैरिजंस करना चाहता हूं। तो ये मैं किस तरीके से कर सकता हूं? तो अगर कुछ मेरी इस टाइप की रिक्वायरमेंट्स हैं, इन that case जो हमारे पास डेटा कंट्रोल का ऑप्शन है वो बहुत ही यूजफुल होता है। मैं आपको एक बार समझा देता हूं इसको प्रैक्टिकली, हम लोग जब पूरा देख लेंगे तो आपको और ज्यादा क्लैरिटी हो जाएगी। सो गाइज यहाँ पर हम एड अ कंट्रोल के ऊपर आ रहे हैं और यहाँ पर आप देखो डेटा कंट्रोल का आपको ऑप्शन दिख रहा है। तो मैं यहाँ पर एक बार जो डेटा कंट्रोल का ऑप्शन हम लोगों ने सेलेक्ट किया है मैं यहाँ पर ड्रॉप कर देता हूँ। अब आपको पता है यहाँ कोई आप जो है इंटरेक्शंस नहीं कर सकते क्योंकि उसके लिए हमें व्यू के ऊपर जाना पड़ेगा, तो मैं सिंपली व्यू के ऊपर आ जाता हूँ। अब यहाँ से आप देखो इस स्पेसिफिक, अ, आईडी के ऊपर बड़े सारे गूगल एनालिटिक्स के अकाउंट हैं, तो वो चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हो। तो मैंने क्या कर रखा है गाइस, अभी इस वाले अकाउंट को मैंने सेलेक्ट कर रखा है, ठीक है। इस वाले अकाउंट की डेटा आ रही है, जैसे मैं वापस इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो 360 डिजिटल ज्ञान यहाँ पर लिखा हुआ है। बट अगर मुझे किसी दूसरे अकाउंट की भी डेटा देखनी यहीं पर, तो मैं, अ, नॉर्मली देख सकता हूँ। जैसे let's come to any of our website.
राइट। जैसे ये ऑल वेबसाइट डेटा के ऊपर हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दिखेगी। यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है नहीं, ठीक है, इसलिए आपको नहीं दिख रही है। मैं कोई दूसरी वेबसाइट यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ जहाँ पर कुछ बेसिकली इन्फॉर्मेशन हो। तो गाइज यहाँ पर देख सकते हो, जैसे मैंने एक दूसरी वेबसाइट जो WsCube Tech वेबसाइट है वो मैंने सेलेक्ट करी, यहाँ पर हमें कुछ इन्फॉर्मेशन दिख रही है, ठीक है। टोटल इवेंट्स की डेटा नहीं दिख रही, मे बी यहाँ पर कुछ चीज़ प्रॉपरली कॉन्फ़िगर नहीं हुई हो इसलिए नहीं दिख रही है। बाकी की यहाँ पर अगर पेड एड्स वगैरह नहीं है, डिवाइस कैटेगरी का बिहेवियर नहीं, तो वो मे बी डिपेंड करता है कि यहाँ पर कौन सी इन्फॉर्मेशन है, उसके हिसाब से यहाँ पर चीज़ें हमें दिखेंगी या नहीं दिखेंगी, ठीक है। मैं वापस आ जाता हूँ 360 डिजिटल ज्ञान वाले के ऊपर। अब मैं अगर ये चाहता हूँ कि एक साइड मेरा यहाँ पर ये 360 डिजिटल ज्ञान की इंफॉर्मेशन रहे और यहाँ दूसरे साइड एक दूसरे व्यू की या दूसरे एनालिटिक्स अकाउंट की मुझे यहाँ पर इंफॉर्मेशन दिखाई दे, तो उसके लिए हम लोग किस तरीके से डेटा कंट्रोल को यूज कर सकते हैं। एक आपको बहुत ही बेसिक जो पर्पस है या बहुत ही जनरल जो पर्पस है डेटा कंट्रोल फीचर का, वो तो आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर किस तरीके से हम लोग डेटा कंट्रोल फीचर को यूज करते हैं, ठीक है। अलग-अलग जो हमारे डेटा सोर्सेज हैं यहाँ पर हम उनको सेलेक्ट कर सकते हैं, फाइन। जैसे यहाँ पर भी एक आपको डेटा सोर्स दिख रहा है, आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दिखेगी, बट अगर ये कॉन्फ़िगर नहीं होगा प्रॉपरली, यानी वेबसाइट के ऊपर प्रॉपरली लगा नहीं हुआ है, केबल बना हुआ है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर आपको डेटा नहीं दिख रही। मैं दूसरा अगर यहाँ पर सेलेक्ट करूँ, ठीक है, दूसरा अकाउंट सेलेक्ट करूँ, तो जहाँ पर इन्फॉर्मेशन होगी जो प्रॉपरली कॉन्फ़िगर होगा उसी की आपको इन्फॉर्मेशन दिखेगी, जो बेसिकली इस वाले केस में था 360 डिजिटल ज्ञान वाले केस में, तभी आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दिख रही थी। एनीवेज, मैं पैरेलल एक और जो है यहाँ पर डेटा सोर्स क्रिएट करना चाहता हूँ, उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा गाइज, मैं एक बार के लिए कर देता हूँ इसको एडिट, ठीक है। एडिट करने के बाद मैं क्या करता हूँ, इसको मुझे यहाँ पर पैरेलली इन सारे एलिमेंट्स को मुझे लेकर जाना है, तो इसके लिए मैं एक साथ इन सभी को सेलेक्ट कर लूंगा और एक साथ सेलेक्ट करने के बाद गाइज मैं कर देता हूँ इनको एक बार के लिए ग्रुप, ठीक है। इन सारे एलिमेंट्स को हम लोग ग्रुप कर देते हैं ताकि एक साथ मैं इसको कॉपी पेस्ट या अगर मुझे मूव करना हो तो मैं बड़ी आसानी से इस चीज़ को कर सकूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं एक साथ इसको ग्रुप कर दे रहा हूँ। ग्रुप करने के बाद गाइज अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ तो अब ये सारी चीज़ें एक साथ सेलेक्ट हो जाएंगी, तो मैं इसको कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ यहाँ से और वापस मैं इसको लेकर आ रहा हूँ। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि दो पैरेलल रिपोर्ट्स मैंने एक ही पेज के ऊपर क्रिएट कर दी यहाँ पर, ठीक है। अब मेरे पास डेटा कंट्रोल का ऑप्शन है, मैं इसको भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ और इसको मैं यहाँ पर पेस्ट कर सकता हूँ, फाइन। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो हम लोगों ने बिल्कुल इसकी रेप्लिका क्रिएट कर दी, ठीक है। अब हम अलग-अलग डेटा सोर्सेज को यूज कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर हम लोग व्यू में जाके अलग जो है अपने डेटा सोर्स को यूज कर सकते हैं, इस रिपोर्ट को देख सकते हैं उसके अकॉर्डिंग, और यहाँ पर हम दूसरी रिपोर्ट को देख सकते हैं। तो गाइज इस टाइप से जो हमारे ये डेटा कंट्रोल के ऑप्शंस हैं इनको हम लोग यूज कर सकते हैं, और अगर इस टाइप से हमारी कोई रिक्वायरमेंट है तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.